तो हम बात कर रहे थे परिमान वाच्चक विशेशन के बारे में परिमान वाच्चक विशेशन क्या होता है? जहां पर हम माप तोल के बारे में बात कर रहे होते हैं किसी जिसको नापने के बारे में बात कर रहे होते हैं जैसे कि आपको धान के तौर पर 2 किलो मीटर लंबी कितनी लंबी 2 किलो मीटर तो इस तरीके से नाप लिया गया है तो यहाँ पर अगर हम देखें किस में दे रखा है कुछ बच्चे यहाँ पर आप नापने यही बात नहीं कर रहें, बीजर करने के बारे में वर्ष्टू का संदी विच्चेद है वर्षा जिसका एक अपना मीनिंग है यानि कि बारिश रितू यानि कि आने वाले मौसम जिनका अपना एक मीनिंग है तो संदी विच्चेद आपका वर्ष्टू क्या होगा आपका वर्षा रितू होगा Next आपका देखते हैं Question number हम बात करते हैं 6 के बारे में क्या दे रखा है आपको परिश्रम करने वाला चात्र पास हो जाएगा रिखांकित अंश में कौन सा पदबंद है यहनि कि इसमें परिश्रम करने वाला चात्र पास हो जाएगा रिखांके तरन्ष में कौन सा बदबंद है सर्वनाम, विशेशन, क्रिया विशेशन या संग्या बदबंद पहले तो बता दूँ पदबंद होता क्या है पदबंद क्या होता है वाक्यांज की बात हो रही है यानि कि जो मुख्य पद जिसके बारे में वहाँ पर बात चल रही हो इसमें जो आपका पद है वो वर्ड के बारे में बूला जाता है एक सिंगल वर्ड, एक सिंगल शब्द एक मातर जो शब्द हो जो अपने बारे में जिसके बारे में बात चल रही है या बात किसके बारे में चल रही है परिष्ट्रम करने वाला चात्र चात्र के बारे में बात चल रही है तो यहाँ पर अगर चात्र के बारे में बात चल रही है तो चात्र क्या है चात्र एक संग्या है और अगर चात्र एक संग्या है तो आपका आंसर क्या हो जाएगा इसका आपका आंसर हो जाएगा संग्यापदबंद ये क्या है आपका ये संग्यापदबंद है नेक्स देखते हैं वह सरवनाम के किस भेट के अंतर गत आता है वह जो है आपका अन्य पुरुष के भेट के अंदर आता है वह जो सरवनाम है आपका किस भेट के अंतर आता है या आता है अन्य पुरुष इसके लिए मैं आपको वीडियो के आखरी में या वीडियो से लिंक करके फोटो भी डाल दूँगा जहां पर ये शो कर रखा है कि कौन कौन से ऐसे शब्द है जो अन्य पुरुष के उसमें आते हैं जिसमें से कि आपका एक क्या है आपका वह है क्योंकि ये उत्तम चाय जो है वो चीनी भाषा का शब्द है रिक्षा जो है वो जपानी भाषा का शब्द है कमरा जो है वो पुर्तगाली भाषा का शब्द है लेकिन जो कैची है वो कौन सी भाषा का है वो तुर्की भाषा का शब्द है तो ये जो शब्दा वली है कि कौन सा किस भाषा से जूरा हुआ है ये आपको पता होना बेहत आवश्चक है यदि आप एक्जाम की तैयरी कर रहे हैं तो नेक्स आप देखते हैं राहूल संकृत्यान का मूल नाम था अब ये राहूल संकृत्यान कौन है ये बहुत ही बड़े घुमकड बहुत ही जदा घुमने वाले वेक्ती जिन्होंने बहुत सी अलग-अलग पांस से छे भाशाओं में अलग-अलग तरह की किताबे लिखी हुई हैं जिने वद्म विभूशन भी मिला हुआ है जिनको फादर आफ हिंदी टरलॉग भी कहा गया है यहनी कि जिन्होंने बहुत सरे किताबे लिखी हैं इनका जो नाम उता केदार पांडे जो इनका जर्म का नाम था केदार पांडे इन्हें पदमबूशन 1963 में मिला था और इन्हें सहित्या कार्ण में अवर्ड भी मिल चुका है जो इन्हें कुछ किताबे थी वो थी वोलगा से गंगा तिभबत में सवा वर्षा मेरी यूरोप यात्तरा नेखिए पूछ इनकी करतियाँ थी जो इनलें लिखी हैं, इनलें बहुत उलग अलग वांशाओं में, तिबबद भाषा में आपका नेपाली अलग अलग भाषा हैं उन्हें काफे सारी किताबे लिखी हैं जो कि ये बड़े ही स्कॉलर थे जबरदस्त नेक्स देखते हैं तारीक शब्द के बारे में तारीक जो आपका शब्द है ये अर्भी भाषा का शब्द है अगर ये अर्भी भाषा का शब्द हो गया तो ये कैसा शब्द हो गया विद अपना लिया गया, हिंदी भाषा में अपना लिया गया, ठीक है, next देखते हैं, उपना, शब्द का क्या अर्थ है, उपना शब्द का क्या अर्थ है, इसका शब्द का अर्थ होता है, इसका शब्द का अर्थ होता है, खड़ओं या जूता, क्या शब्द का अर्थ है, चलिए तो फिर देखते हैं क्या है वारे पास पूछ रखा है जॉन सारी बोली निम लिखित में से किस वर्ग में आती है जॉन सारी बोली निम लिखित में से किस वर्ग में आती है वो हिस्सा है जॉन सार तो जो जॉन सार है वो जब पस्चिम में हो गया तो वो क्या उनसी बोल जाईए यह बोल जाईए पस्चिमी पहाड़ी ठीक है तो जॉन सार ही बोली कौन सी है पस्चिमी पहाड़ी बोली है नेक्स देखते हैं लगुत्तर ये शब्द में कौन सी संदी है कौन सी संदी है जी संदी होता क्या है पहले तो ये बता दूँ दो शब्दों को मिलाने के बाद जो आपका उनके बीच में जो वारता हो जाए उनके बीच में जो संदी हो जाए मेत्री संबंद टाइप का जो ह पर दो जो साउन हमाँ पर आ रहे हैं कि वड़ेवाला उ जन रूरेट करेंगे इसलिए क्या आ जाएगा दिर्ग संधी में आ जाएगा आपका मैं कॉमा पर किस कारक के चिन है ये अधिकरण कारक के चिन है ठीक है जैसे कि कमरे में टीवी रखा है उधारन के लिए अधिकरण का कमरे में टीवी रखा है अब क्या है कमरे में जो में आया है वो किसलिए शो करेगा अधीकरण शो करेगा कि कहां पे ठीक है तो इसलिए क्या हो गया अधीकरण कारक नेक्स देखते हैं निमलिकित में से पुलिंग शब्द कौन सा है सिर्फ में इन चारों में अगर हम ध्यान से देखें तो फॉज उसमें कोई सा भी आप लिंग नहीं लगा सकते सभा वो भी आपका कोई सा भी लिंग नहीं लगेगा और सरकार उसमें भी कोई सा भी लिंग न मेरे ख्याल से और से लिट में जो फोटो है वो भी आपका लिंक में डाल दूँगा जिन में मैंने आंसर में फोटो के लिए बोला है और अब हम इसके बाद डिसकस करेंगे नेक्स वीडियो में अपनी इस पेपर में आए हुए जितने भी आपके जनरल नौलिज के और रिजनिंग के कुश्चन हैं हम उनको डिसकस करने वाले हैं डिटेल में ताकि आपकी जानकरी उसके आसपास जितनी भी चीज़े दी गई हैं उससे में भी विर्दी हो जाए थैंक्यू वेरी मच्च